Hello friends, welcome to my channel Shraddha's passion. आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक सीजनल रेसिपी जो कि है मेथी मटर मलाई की रेसिपी। सर्दियों के मौसम में मेथी और मटर का जो कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अच्छा रहता है। तो आज मैं बनाऊंगी मेथी मटर मलाई विदाउट यूजिंग मलाई। तो आइए देखते हैं उसके लिए हमें इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या चाहिए। मैंने यहाँ लिया है एक कप मेथी, साथ ही लिया है मैंने ब्लांच करके एक कप मटर, अनियन लिया है मैंने एक बड़ा, टमाटो लिया है एक छोटा, साथ ही मैंने लिए हैं कुछ खड़े मसाले जैसे कि शाहजीरा, जावित्री, जायफल, बे लीफ, छोटी और बड़ी इलायची, और साथ लिया है मैंने एक सिनेमन स्टिक, काजू, और उसके अलावा मैंने पाउडर मसालों में लिया है हल्दी और गरम मसाला। एक बार इंग्रेडिएंट स्क्रीन पे आप दोबारा देख सकते हैं रेफरेंस के लिए। तो आइए देखते हैं मेथी मटर मलाई बनाने का तरीका। यहाँ गरम कढ़ाई में मैंने लिया है आधा चम्मच घी। इसमें मैं सौटे करूंगी मेथी के पत्तों को। यहाँ मैंने लिया है एक कप मेथी के पत्ते। इसे हम घी में सौटे करने से हल्का सा इसका कड़वापन कम हो जाता है। तो ये स्टेप को आप स्किप बिल्कुल मत करिएगा। मेथी के पत्तों को हम घी में सॉट करेंगे लगभग 30 से 40 सेकंड तक के लिए, और इसको अब हम साइड रख देंगे। और उसी कढ़ाई में मैंने लिया है यहाँ दो चम्मच घी, और उसमें हम ऐड करेंगे हमारे खड़े मसाले। यहाँ मैंने डाला है एक बे लीफ, एक छोटा इंच, एक इंच वाला सिनेमन का स्टिक, जावित्री और बड़ी और छोटी इलायची डाली है। साथ ही मैं डालूंगी इसमें एक चम्मच शाहजीरा, और इसको हम हल्का सा भूनेंगे। इन्हीं खड़े मसालों के साथ ऐड किया है मैंने एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसी स्टेज पे आप अदरक लहसुन को साबुत भी डाल सकते हैं। फिर हम ऐड करेंगे इसमें हमारे चॉप टमाटोज और ऑनियंस को। इसको हम एक मिनट के लिए सौते करेंगे। सब्जियों को बिल्कुल भी छोटा-छोटा कट करने की ज़रूरत नहीं है, because ultimately हमें इसे ग्राइंड करना है। टमाटर अच्छे से पक जाए इसलिए मैंने ऐड किया है एक चम्मच सॉल्ट, और साथ ही मैंने ऐड किया है टुकड़े काजू के। इस मिक्सचर को हम अच्छे से कुक करेंगे for around one to two minutes, और इसके बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे और इसको अच्छे एक फाइन पेस्ट में ग्राइंड कर लेंगे। सेम कढ़ाई में मैंने लिया है एक चम्मच ऑयल। आप इसके जगह पे फिर से यहाँ घी यूज़ कर सकते हैं। इसी ऑयल में मैं ऐड करूँगी एक पिंच हल्दी का, क्योंकि ये मेथी मटर मलाई हल्का सा वाइटिश रहता है तो इसमें हल्दी का क्वांटिटी बहुत ही कम रहेगा। साथ ही मैं तेल में ही गरम मसाला ऐड करूँगी और ऐड करूँगी मैं इसमें नटमेग का पाउडर। मसालों को तेल में ऐड करने से उसकी खुशबू काफ़ी अच्छी रहती है। और इसी मसालों में हल्का सा भून के हम उसमें ऐड करेंगे हमारे ब्लांच किए हुए ग्रीन पीस। ग्रीन पीस को बेसिकली ये फ्रेश मटर है तो इसको मैंने हल्के से गर्म पानी में बॉईल कर दिया है ताकि ये जल्दी कुक हो जाए।
और इसी के साथ हम ऐड करेंगे इसमें हमारे ग्राउंड किया हुआ पेस्ट, मसाले का पेस्ट, और इसको हम अच्छे से चला लेंगे। ये सब्ज़ी बनने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है क्योंकि इस वक्त हमारे मेथी और हमारा मसाला ऑलमोस्ट कुक्ड है। तो इसके बाद ही मैंने तुरंत ऐड किया है मैंने सॉर्ट किए हुए मेथी के लीव्स। इसको अच्छे से कर दिया है मिक्स। फिर हम हमारे मसाले के जार में ही पानी ऐड करके उसको हम ऐड कर देंगे इस सब्जी में, ताकि जो बचे हुए मसाले हैं वो भी पानी के साथ इसमें ऐड हो जाए। पानी आप अपने कंसिस्टेंसी के हिसाब से, जितना आपको कंसिस्टेंसी चाहिए उसके हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऐड किया है आधा कप। और लास्टली मैंने इसको अच्छे से कुक होने के बाद ऐड किया है एक चम्मच गरम मसाला। अब लास्टली हम ऐड करेंगे इसमें मलाई। मलाई के जगह पे यहाँ पे मैंने यूज़ किया है मिल्क पाउडर। यहाँ मैंने लिया है two and half tablespoon milk powder, जिसको मैंने वन फोर्थ कप पानी के साथ ऐड करके एक मिक्सचर बनाया है। बेसिकली एक थिक पेस्ट बनाया है। यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप फ्रेश मिल्क यूज़ करें, because वो सब्जी में जाते ही फट सकता है। तो इसीलिए इसमें आप अगर हेल्थ कॉन्शियस हैं और मलाई अवॉइड करना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है कि आप मिल्क पाउडर को पानी में एक पेस्ट बनाएँ और उसको सब्जी में ऐड करें, तो फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है, साथ ही आपको थिक रिचनेस जो होता है करी का वो भी काफ़ी अच्छा रहता है मिल्क पाउडर की वजह से। तो आप देख सकते हैं यहाँ हमारा काफ़ी क्रीमी टेक्सचर आ चुका है लगभग आधे मिनट की कुकिंग के बाद। तो देखा आपने मेथी मटर मलाई की रेसिपी बिना मलाई के आप कितनी आसानी से रेस्टोरेंट स्टाइल वाला बना सकते हैं घर पर। तो इस रेसिपी को आप घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करें। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.